घाटी में आतंकियों के सफाई के लिए जमू कश्मीर के घने जंगलों और गुफाओं में सुरक्षा बलों का बड़ा ओप्रेशन चल रहा है पीयम मोदी ने घाटी से आतंकवाद को मुक्त करने का वादा किया था और अब तो खबर ऐसी भी आ रही है कि सेना आतंकियों पर बड़ा चोट देने के लिए ओप्रेशन चला रही है और बताई ये भी जो रहा है कि घाटी से आतंक का खात्मा होने वाला है सुरक्षा एजुन्सियों के मुताबि घाटी में स्थानिया आतंकियों की संख्या में कमी आई है और इसे घाटी में बदलाव की तरह देखा जा रहा है एक भी आतंकी नहीं बचेगा पीयम मोदी पूरा करेंगे अपना वादा घाटी में सेना का सबसे बड़ा ओपरेशन हिंदुस्तान की सेना ने कसम खाई है कि अब घाटी से चुन-चुन कर आतंकियों का सफाया किया जाएगा सेना और सुरक्षाबल ने जम्मो कश्मीर से आतंकियों के خात्मे के लिए एक बड़ा ओपरेशन शुरू किया है आतंकियों की तलाश के लिए जम्मू कश्मीर के जंगलों का कोना कोना सेना खंगाल रही है और गुफाओं में दुपके आतंकियों को ढूंड रही है सुरक्षी अजेंसियों से मिली जयानकारी के मताबएक कश्मीर में अभी 108 आतंकी एक्टिफ है सुत्रों के मताबएक इसमें 67 विदेशी और 41 लोकल आतंकी है विदेशी आतंकियों में कुछ घाटी में मौझूद हैं तो कुछ सीमा पार्ट से साजिश रच रहे हैं या आतंकी या तो पाकिस्तान में बैठे हैं या पियोके से देशतगर्दी के मौड्यूल को ऑपरेट कर रहे हैं जिने भारत में बैठे आतंकियों के मददगारों से मदद मिल रही हैं तारगेट ओन है और जैसे ही आतंकी रेडार में आएंगे उनका नाम दुनिया से मिट जाएगा क्योंकि सेना और सुरक्षाबल ने अपने पिछले ऑपरेशन में ये साबित भी किया है आतंक के खलाफ एक्षन से जुटा डेटा बताता है कि पिछले साल से अब तक 78 आतंकियों का सफाया हुआ है जम्मु कश्मीर में साल 2024 की शुरुआस से अब तक 7 आतंकी धेर हो चुके हैं 2023 में 71 आतंकी मारे गए थे जिसमें 48 पाकिस्तानी और 23 घाटी से थे 2022 में 183 आतंकी धेर होये थे जिसमें 56 विदेशी और 127 स्थानिय थे 2021 में 181 आतंकी मारे गए जिसमें 30 पाकिस्तानी और 151 घाटी से थे इस साल सेना और सुरक्षा बल ने 3 पाकिस्तानी और 2 स्थानी आतंकियों को धेर किया इसके बाद कुछ दिन पहले ही दो आतंकियों को कश्मीर में मार गिराए गया और इस साल मारे आतंकियों की संक्या साथ पहुँची है सुरक्षी अजेंसियों के मताबिक घाटी में स्थानी आतंकियों की संक्या में कमी आई है और इसे घाटी में बड़े बदलाव की तरहां देखा जा रहा है यही नहीं सुरक्षा बलों ने अपने ओपरेशन से गुसपैट की कई कोशिशों को नाकाम कर आतंकियों के मनसूबों पर पानी फेर दिया है पिछले साल 12 आतंकियों ने गुसपैट की कोशिश की और सवी आतंकि नाकाम रहे 2022 में 55 आतंकियों ने गुसपैट की कोशिश की जिसमें सुरक्षा बलने 36 गुसपैट की कोशिशों को नाकाम किया साल 2021 में 77 आतंकियों ने गुसपैट की कोशिश की सुरक्षा बलने 43 गुसपैट को नाकाम किया है यह आगले बताते हैं कि नए जम्मु कश्मीर की तस्वीर अब पूरी तरहां से बदल रही है पाकिस्तान की साज़िश नाकाम हो रही है आतंकियों गुसपैट करने में काम्याब नहीं हो पा रही है जिसकी बौखलाहट पाकिस्तान और पियोके में बैठे आतंकियों में साफ दिख रही है रही है